हाय दोस्त, आज हम बात करने वाले हैं google pay se paise kaise bheje। अगर आप चाहते हैं अपने मोबाइल से google pay का इस्तेमाल करके किसी को पैसा भेजना, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। इस वीडियो में आपको ए टू जेड पूरी जानकारी देने वाला हूं। कितना तरीका है, मतलब आपको चार पांच तरीका मिलता है पैसा भेजने का, आपके लिए कौन सा सही रहेगा वो सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखना। देखो दोस्त, आपको google pay एप्लीकेशन ओपन कर लेना है अपने मोबाइल में। आप जब ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस खुलता है। अब यहाँ पे देखो पैसा भेजने का ऑप्शन सबसे ऊपर ही मिल जाता है। देखो यहाँ पे सबसे ऊपर ही पैसा भेजने का ऑप्शन आपको मिल जाता है, देख रहे हो ना, इतना ऑप्शन आपको मिलता है पैसा भेजने का, यानी एक दो तीन चार पाँच छः, छः ऑप्शन मिलता है, आप किसी को भी पैसा भेज सकते हो। अब एक एक करके मैं छः बताता हूँ, ठीक। देखो पहला है scan any Q R code. देखो पहला scan any Q R code. देखो जैसे आपने देखा होगा दुकानों में एक क्यू आर कोड रखा रहता है, उस, उसमें लिखा रहता है Paytm, Google Pay, PhonePe Q R code, ऐसे लिखा रहता है उसमें। तो आप कोई भी, आप google pay से पैसा भेज रहे हो ना, आप पेटीएम वाले क्यू आर कोड पर भी भेज सकते हो, फ़ोन पे वाले पर, google pay वाले पर, यानी किसी भी क्यू आर कोड को आप स्कैन करके आप पैसा भेज सकते हो। तो यहाँ जो लिखा है scan any Q R code, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे परमिशन देना होगा, और उसके बाद ऐसे आप करके मतलब जहाँ का आप खींचना चाहो वहाँ पे ऐसे ले जाओगे तो वो ऑटोमेटिक कैप्चर कर लेगा। फिर उनका नाम आ जाएगा, जितना रुपया भेजना चाहते हो उतना रुपये डाल देना। फिर वही आपका जो UPI पिन है वो पिन डालोगे, उनके अकाउंट में पैसा चला जाएगा, उनको पता भी चल जाएगा कि हाँ मेरे पास पैसा आ गया। एक तरीका यह है, दुकान पे आप कोई भी सामान खरीद के क्यू आर कोड के जरिए पैसा दे सकते हो, पहला तरीका। दूसरा तरीका है पे कॉन्टैक्ट। आप कॉन्टैक्ट नंबर के जरिए भी किसी को पैसा भेज सकते हो। अब मान लो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में आ, आपका कोई दोस्त हो गया, घर वाले हो गए, या कोई भी हो गया अदर पर्सन जिसको आप पैसा भेजना चाहते हो, तो आप पे कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे तो उसके बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जितना भी कॉन्टैक्ट रहेगा आपके मोबाइल में, जितना भी कॉन्टैक्ट नंबर सेव रहेगा सब आपके सामने आ जाएगा। अब जिसको भी आप सिलेक्ट करोगे, जैसे मान लो मैं इनको सिलेक्ट करता हूँ, अब ऐसे आप सेलेक्ट करोगे, फिर नीचे यहाँ देखो आपको यहाँ मैसेज का ऑप्शन दिख जाएगा। देखो मैसेज का, मैसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना और उसके बाद यहाँ पे जितना रुपए भेजना चाहते हो, एक रुपये भेजना चाहते हो, एक रुपये क्लिक करो, यहाँ पे आ जाएगा। देखो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जब इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ लिखा है ना पे हीरा वन रुपीज़, ठीक, इस पर आप क्लिक करके भेज सकते हो एक रुपये। और भी यहाँ पर आपको पे का ऑप्शन मिलता है, देख लो यहाँ पे का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप क्लिक करोगे और यहाँ जितना रुपये भेजना चाहते हो उतना डालो और उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करके, यहाँ पे क्लिक करके उनको पैसा भेज सकते हो। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो यहाँ नीचे वाला दिख रहा है ना एरो, इस एरो पे क्लिक करके आप उनको पैसा भेज सकते हो। दो तरीका आप समझ गए। अब आपको तीसरा तरीका बताता हूँ। देखो यहाँ पे तीसरा तरीका है पे फ़ोन नंबर। आप फ़ोन नंबर के जरिए भी पैसा भेज सकते हो। आप इस पर क्लिक कर सकते हो और यहाँ जिसका भी मोबाइल नंबर आप डालोगे उसके मोबाइल, जैसे मान लो आप किसी का मोबाइल नंबर डालोगे, अब वो बंदा अगर उस मोबाइल नंबर से फ़ोन पे, google pay, पेटीएम कुछ भी चलाता होगा तो उसके पास पैसा पहुंच जाएगा। यानी आप यहाँ पर उसका नंबर डालो जिसको पैसा भेजना चाहते हो, और नंबर डालकर भी आसानी से आप पैसा भेज सकते हो। समझ गए ना। अब मैं आपको चौथा तरीका बताता हूँ जो है यहाँ पे बैंक ट्रांसफ़र। बैंक मतलब आप किसी को बैंक में पैसा आप डाल सकते हैं डायरेक्ट उसके बैंक अकाउंट में। जैसे होता है ना कि कोई फ़ोन पे पेटीएम का इस्तेमाल नहीं कर रहा है, वो कह रहा है कि मेरे बैंक में पैसा डायरेक्ट डाल दो। तो बैंक में डालने के लिए क्या करना होगा, आप इस पर क्लिक करो, बैंक ट्रांसफ़र पे आप क्लिक करो। इस पर आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर आएगा बैंक अकाउंट नंबर आपको डालना है, जिसके खाते में पैसा भेजना है उसका बैंक अकाउंट नंबर डाल देना, फिर से बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर डाल देना और उसका पासबुक ले लेना, उस पर I F C code लिखा होगा वो चीज़ डाल देना। फिर बका bank account holder name, passbook में होल्डर का नाम लिखा होगा, जिसके नाम पे खाता है उसका नाम लिखा होगा, वो डाल के यहाँ कंफर्म पे क्लिक करोगे, फिर पैसा भेज डालने का ऑप्शन आएगा, पैसा डालो जितना भेजना है, आगे बढ़ो और पैसा उसको पहुँच जाएगा। ये तरीका हो गया। अब यहाँ पे पे UPI आईडी और नंबर, यानी UPI आईडी उसका डालकर आप पैसा भेज सकते हो। जैसे यहाँ पर आप देखो मेरा UPI आईडी है, देख लो UPI आईडी, आपका जो UPI आईडी होगा वो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ UPI आईडी इस पर आप क्लिक करो, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे नंबर भी डाल के पैसा भेज सकते हो और UPI आईडी भी डालकर आप पैसा भेज सकते हो। ठीक, इतना चीज़ आप समझ गए। और एक मिलता है यहाँ पे सेल्फ ट्रांसफ़र। सेल्फ ट्रांसफ़र का मतलब ये हो गया कि आप अपने ही खाते में पैसा भेज सकते हो। मतलब आपके पास दो तीन खाता है, दो तीन खाते को यहाँ पर आपने लिंक कर दिया है google pay में। आप चाहते हो इस खाते से मैं उस खाते में पैसा डाल दूँ, उस खाते से मैं इस खाते में पैसा डाल दूँ, तो ये चीज़ आप यहाँ से कर सकते हो। तो इस तरीके से आप google pay का इस्तेमाल करके किसी को भी पैसा भेज सकते हैं। मैंने पूरा प्रोसेस आपको बता दिया, आपको जो प्रोसेस पसंद आए उस प्रोसेस से आप पैसा भेज सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो यार वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों को भी शेयर करना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना यार। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।